कच्चे केले से बने ये चिप्स खाने में बहुत टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी भी होते हैं और इन्हें बनाने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता, मिनटों में ही ये बनकर तैयार हो जाते हैं। इन्हें बनाने की रेसिपी बहुत ही आसान है और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबाएँ ताकि मेरी आने वाली हर नई रेसिपी की वीडियो आप तक पहुँच सके। नमस्कार दोस्तों, Vandna's Kitchen में आप सबका स्वागत है। Kachhe kele ke chips बनाने के लिए ये मैंने तीन केले लिए हैं। ये केले मेरे गार्डन में ही लगे हैं, वहीं से मैंने लिए हैं और मार्केट में ये बहुत आसानी से मिल जाते हैं। तीनों ही केले को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। उसके बाद इसका जो ऊपर वाला टॉप है इसको हमने काट कर अलग कर लेना है और इसी तरह से इसका नीचे वाला जो पोर्शन है इसको भी हमने काट कर अलग कर लेना है। उसके बाद हमने केले की जो ऊपर वाली लेयर है इसे हल्का हल्का सा निकाल लेना है। उसके लिए आप किसी भी छिलका उतारने वाले चाकू की हेल्प ले सकते हैं। अगर आप किसी थोड़ा सा मीठे केले के चिप्स बनाना चाहते हैं तो एक हल्का सा ऊपर वाली लेयर पकी हुई आती है केले के छिलके की, वो वाली ले सकते हैं। लेकिन वो केले होते कच्चे ही हैं, बस हल्का सा उनकी जो ऊपर वाली लेयर है वो येलो टोन की होती है। केले की ऊपर की एक लेयर निकाल लेने के बाद फिर हमने इसकी दूसरी लेयर भी इसी तरह से निकाल लेनी है। दूसरी जो लेयर है वो थोड़ा सा हम डीप निकालेंगे। केले के छिलके की जो दूसरी लेयर है वो हमने बहुत ज़्यादा डीप नहीं निकालनी कि केले का जो वाइट सा पोर्शन है वो नज़र आने लगे। हल्का हल्का सा हम केले की पतली सी लेयर इसके ऊपर छोड़ देंगे, क्योंकि उसे छोड़ने से ही जो हमारे केले हैं वो ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। इसी तरह से हमने सारे केले छीलकर उनकी लेयर निकाल लेनी है। देखिए सारे ही केले हमने इस तरह से छील लिए हैं। हल्की सी बस इनके ऊपर एक लेयर छोड़ दी है, जो कि इनके चिप्स बनाते समय इनको क्रिस्पी बनाने में हेल्प करती है। केले के छिलके निकालने के बाद इनको तुरंत ही धो दें, क्योंकि छिलका निकालने के बाद केले थोड़े से काले पड़ना शुरू हो जाते हैं। तो चलिए अभी हम इनके चिप्स बनाना स्टार्ट करते हैं। केले के चिप्स बनाने के लिए ये मैंने चिप्स कटर लिया है। इसके चिप्स बनाने के लिए आप चिप्स कटर की हेल्प ले सकते हैं। चिप्स कटर से केले के चिप्स बहुत जल्दी कट कर तैयार हो जाते हैं। केले के काफ़ी सारे चिप्स हमने काट लिए हैं। देखिए एक केले से काफ़ी ज़्यादा चिप्स तैयार हो जाते हैं। एक दूसरे केले को मैं बीच में से काट कर इसके कुछ लंबे लंबे चिप्स तैयार करूँगी। उसी तरह से हम चिप्स कटर से ये लंबे वाले पीस भी काट लेंगे।
दोनों ही तरह के चिप्स हमने तैयार कर लिए हैं। अगर आपके पास ये चिप्स कटर नहीं है तो उसकी जगह पर आप चाकू से भी बिल्कुल पतले पतले चिप्स काट कर तैयार कर सकते हैं। इनको ज़्यादा एक दूसरे के ऊपर ना रखें, ये बहुत जल्दी चिपकना शुरू हो जाते हैं। तो चलिए अभी हम इनको फ्राई कर लेते हैं। चिप्स फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल लिया है। ऑयल को हमने अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। ऑयल गर्म होने के बाद पहले हम एक चिप्स डालकर देखते हैं। देखिए ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो गया है। तो अभी हम थोड़े थोड़े करके बाकी चिप्स भी डाल देते हैं। थोड़ा सा हम इनको हिला देंगे। गैस का फ्लेम हमने यहाँ पर मीडियम ही रखना है। आप चाहें तो यहाँ पर चिप्स कटर से डायरेक्ट ही चिप्स काट काट कर ऑयल वाली कढ़ाई में डालकर फ्राई कर सकते हैं, लेकिन ये आप तभी करें जब आपको इसकी प्रैक्टिस हो, क्योंकि उससे ऑयल का छींटा आपके ऊपर गिरने का डर होता है। नहीं तो आप मेरी तरह पहले ही चिप्स काट कर पूरे रख लें, उसके बाद ही इन्हें फ्राई करें। चिप्स को हम लगातार इसी तरह से चलाते हुए क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। मैंने चिप्स में कोई भी नमक मिर्च अभी नहीं मिलाया है। इसके फ्राई होने के बाद ही मैं इसमें नमक मिर्च ऐड करूँगी। चिप्स फ्राई होना शुरू हो गए हैं। इनका हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। पहले हम इनको इसी झरनी में निकाल कर थोड़ी देर के लिए ऑयल की कढ़ाई के ऊपर इसी तरह से रखेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो कढ़ाई में ही निकल जाए। फिर मैंने एक छलनी में टिश्यू पेपर रखे, उसमें उसको निकाल लिया है ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो पेपर के ऊपर निकल जाएगा। और इसी तरह से हमने बाकी बचे हुए चिप्स भी कढ़ाई में डालकर अच्छी तरह से फ्राई करके उनको निकाल लेना है। सारे चिप्स हमारे बनकर तैयार हो गए हैं और सारे ही चिप्स बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। इस तरह के क्रिस्पी चिप्स आपको बनाकर तैयार करने हैं। अगर आपने इसमें नमक मिर्च मिक्स करना है तो चिप्स को पहले ठंडा होने दें। चिप्स के ठंडा होने के बाद ही हम इसमें नमक मिर्च मिक्स करेंगे। चिप्स के ठंडा होने के बाद देखिए इसमें मिक्स करने के लिए एक बड़े बर्तन में ये मैंने आधे चम्मच से थोड़ा सा कम नमक डाल लिया है और बिल्कुल थोड़ी सी इसमें ये मैंने लाल मिर्च डाल दी है। थोड़ा सा Kala namak डाल देंगे और ये बिल्कुल थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर डाल दिया है और ये बिल्कुल थोड़ा सा Chat masala डाल दिया है। इसका टेस्ट Chat masala डालने से काफ़ी बढ़ जाता है और सभी को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर आपको कोई और मसाला डालना पसंद है तो आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग और मसाला भी कोई ऐड कर सकते हैं। मसाले में अभी हम चिप्स डालकर अच्छी तरह से सारे चिप्स को मिक्स कर लेंगे ताकि सभी को मसाला अच्छी तरह से लग जाए। चिप्स में मसाले ऐड करने के बाद चिप्स बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होते हैं क्योंकि हमने इनको ठंडा होने के बाद ही इसमें मसाला ऐड किया है।
हमारे चिप्स में मसाला मिक्स हो गया है तो अभी हमने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी हमारे Banana chips बनकर तैयार हो गए हैं। ये चिप्स बहुत ही चटपटे बने हैं, चाय के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं और चिप्स हमारे बहुत ही क्रिस्पी भी बने हैं। एक एक चिप्स हमारा बहुत ही क्रिस्पी बना है। Banana chips को बनाने की रेसिपी बहुत ही इजी है, ये मिनटों में ही बनकर तैयार हो जाते हैं और ये चिप्स आपके मार्केट वाले चिप्स से कहीं ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। एक ही केले से काफ़ी ज़्यादा चिप्स बनकर तैयार हो जाते हैं और एक महीने तक आप इन चिप्स को स्टोर करके रख सकते हैं। एक महीने में भी ये चिप्स ख़राब नहीं होते, बस आप इनको किसी एयर टाइट जार में स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आपको मेरी ये Banana chips की रेसिपी की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली नई रेसिपी की वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।